हेलो फ्रेंड्स आज आप लोगों के साथ हम आलू की एक ऐसी नमकीन की रेसिपी सेयर करने वाले हैं जो कि आपको खाने में बहुत ही चादा टेस्टी लगेगी यह आपको घर पे बनाना भी बहुत आसान है यह बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरी बनती है तो इसको बनानी क जो चिप्स वाला कटर होता है उससे हम इसको चिप्स जैसा सेब देकर काट लेंगे थोड़ा पदला ही काटेंगे इसको हमें मोटा नहीं काटना है जैसे हम चिप्स काटते हैं सेम उसी तरीके से हमें इसको काटना है और इसको हम तीन से चार पानी में इसको हम धोलेंगे और दोने के बाद इसको हम इस तरीके से पहले जो सभी को एक साथ तीन से चार चिप्स को लेकर उसकी लेयर को एक पेक रख के हम इस तरीके से चाकू की मदद से पहले पतला पतला काटेंगे तो इस तरीके से बहुत ही आसानी से बहुत जल्दी से यह कट जाता है तो इसी तरीके से हम सभी को आलू को इस तरीके से काट लेंगे थोड़े बड़े साइज के रहेंगे तो यह बड़े बनेंगे और थोड़ा छोटे साइज के आलू रहेंगे तो यह छोटे बनेंगे उसी तरीके से फिर 2-3 पानी में दूलेंगे इससे धूने से क्या होता है ना कि इसका जो स्टार्च होता है वो निकल जाता है और ये एकदम वाइट ही होता है तो यहां पर हमने एक तावल ले लिया है उस पे हम इसको पहले इसका पानी शुखा लेंगे आप चाहें तो इसक लाला तरीके से तावल पे सुखा लेंगे और पानी कहता है जिसका पानी है जब आप ने प्लच फानी है जब एकडम से कम से लगता है और यह बहुत ही जादा क्रिस्पी बनते हैं इसके लिए हमने आदा चमच आमचुर पाउडर, आदा चमच लाल मिर्च पाउडर, आदा चमच काला नमक और आदा चमच जो हमारा नमक होता है वो हम ले लेंगे और लेने के बाद हम इसको पहले अच्छी तरीके से मिला लेंगे बव्य किसे से अरे अश्य देरंस नागे करेंगे, अधी अधर स्कूंगे एक फ्री 2017, वस्की के सब्सक्राइन तो ऩरेंगे के समय देने प्ले ज्फफते हिए वाद करेंगे , जब तक जो तकṣ बीट यसा में मुझती हिए वच शल चाजी कंधित पनी अगला भी डाल के उसको भी हम चाल लेंगे तो यह नई रेशिपी है यह बहुत ही चादा खाने में टेस्टी लगती है यह इस तरीके से आपने नमकिन नहीं बनाई होगी तो एक बार जरू ट्राइ कर गए यह घर पर आप इस तरीके से बना के खा सकते हैं मार्केट में यह बहुत ही ज्यादा महंगी मिलती है थोड़ा सरस में डाला हुआ होता है तो आप भी डाल सकते हैं तो देख सकते हैं दोस्तों यहां पर हमारा जो यह नमकीन है यह भी इधर से दुबारा भी तल चुका है उसके बाद हमने इसमें आधा कटोरी मुंगफली डाली है अब थोड़ा सा कम या ज्यादा भी डाल सकते हैं तो देख सकते हैं दोस्तों यहां पर हमारी जो मुंगफली है उसको भी हम धीनी आज पर उसको भी भून लेंगे तो हम इसको निकाल लेंगे उसी प्लेट में हम निकाल कर इसको भी फैला देंगे और जब यह हमारा मुंगफली लुदा गरम हो तभी हम इसे मसाला यहां पर देख सकते हैं यह कित्ता क्रिस्पी बना है इसको यह बहुत ही आसानी शे टूट जा रहा है तो इसमें हम दो चमच सभी मसाले डालेंगे अगर बच्चों को देना है तो आप थोड़ सकते हैं तो हम इसको पहले अच्छी तरीके से मिला लेंगे और मिलाने के बाद में परschaft के टोटार, और निकाल लेंगे तो हमारी जो नंकिन है वो रेड़ी हो चुकी है यह कि खाने में भी चभी ज़्यादा टैस्टी लग रहे हैं यह घाने में भी बहुत ज्यादा टेस्टी लग रहे हैं बनाने में तो आप भी इस तरीके से यह नंवकिन बनाईए और इंजॉय करिए और अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब और सेयर करें थैंक यू